Hello everyone, welcome to this course lecture on finite element method. So basically uh, this is the fourth module, 2D finite element method, lecture number 26, Gauss quadrature method. Okay, so basically ये हमारा फोर्थ मॉड्यूल का लास्ट लेक्चर है और uh, ये सारे टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं वन टू फोर फोर्थ में, और आज हम Gauss Quadrature Method डिस्कस करेंगे। सो, आप बने रहिए इस लेक्चर सीरीज़ में। इसके बाद हम Weighted Residual Method और Variational method भी हम इसको आगे डिस्कस करने वाले हैं। और आपको ये लेक्चर सीरीज़ पसंद आ रही है तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं ये लेक्चर। तो बेसिकली Gauss Quadrature Method एक न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन मेथड है। जैसे हमने कैलकुलस कैलकुलस में इंटीग्रेट करते थे हम चीज़ों को, फंक्शंस को, ठीक है, तो ये भी हमारे पास Gauss Quadrature Method जो है वो एक इंटीग्रेशन का मेथड है विथ न्यूमेरिकल मेथड, ठीक है। तो यहाँ पे न्यूमेरिकल मेथड यूज़ करेंगे इंटीग्रेशन के लिए। तो इस मेथड में आपको सबसे पहले ये जो टेबल दी गई है ये टेबल आपको याद रखनी होगी। ओके, तो ये बेसिकली क्या है, n is a number, number है वन टू थ्री, तो इसको बोला जाता है one point rule, two point rule और थ्री पॉइंट रूल, इस तरीके से बोला जाता है। और ये सैम्पलिंग पॉइंट्स हैं एक्स आई, ठीक है। तो वन पॉइंट रूल में एक ही सैम्पलिंग पॉइंट है, टू पॉइंट रूल में दो सैम्पलिंग पॉइंट है, थ्री पॉइंट रूल में थ्री सैम्पलिंग पॉइंट है। उसी तरीके से फोर भी होता है, बट उसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो जाती है, याद रखने में बहुत दिक्कत होती है इस, और जनरली इतना यूनिवर्सिटीज़ एग्जाम में नहीं पूछा जाता। आप बुक में देख सकते हो फोर पॉइंट रूल की भी चार वैल्यूज़ होंगी यहाँ पे, ठीक है। तो वो मैंने यहाँ पे नहीं लिख रखा है, बट आपको तीन पॉइंट रूल तक याद रखना ज़रूरी है। और फिर होता है वेटेड फैक्टर, ठीक है, डब्ल्यू आई, इनका यूज़ कैसे करना है मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगा। ओके, तो जितने सैम्पलिंग पॉइंट होंगे उतने वेटेड फैक्टर होंगे, ठीक है। इसके लिए ये वेटिंग फैक्टर ये हो गया, इसके लिए यहाँ है, और इन तीनों के लिए वेटिंग फैक्टर ये रहे। तो अल्टीमेटली आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये आपको बुक्स भी, भी मिल जाएगी बेसिकली। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब ये इंटीग्रेशन मेथड है, तो किस तरीके से हम न्यूमेरिकल इंटीग्रेट करेंगे किसी भी फंक्शन को। तो यहाँ पे एक देखो एक क्वेश्चन दे रखा है कि ये फंक्शन है, इसको हम इंटीग्रेट करना है माइनस वन से वन। अब ये लिमिट है, ध्यान दीजिएगा, माइनस वन से वन है, ओके। उसका आगे मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा, ओके, लिमिट के बारे में। तो यहाँ पे हमारा जो फंक्शन हो गया वो है two plus x plus x square. अब इसको अगर कैलकुलस के मेथड से इंटीग्रेट करते हैं तो क्या होता है, टू का इंटीग्रेशन हो जाता है टू एक्स, एक्स का इंटीग्रेशन हो जाता है एक्स स्क्वायर बाय टू, और एक्स एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो जाता है x cube by three. Limit put करी तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास, ओके, सिंपल था, ठीक है। अब हम देखते हैं इसको Gauss Quadrature Method में किस तरीके से किया जाता है। तो now for one point rule, सबसे पहले हम वन पॉइंट रूल से देखेंगे। वन पॉइंट रूल में हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम I is approximate equal to W I into F X I. इसका क्या मतलब हुआ, आपको फंक्शन के अंदर एक्स आई की वैल्यू पुट करनी है, मतलब एक्स आई क्या था हमारा, सैम्पलिंग पॉइंट की वैल्यू पुट करनी है और उस फंक्शन को वेटेड फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फंक्शन ये था two x two plus x plus x square, तो एक्स की जगह हम पुट करेंगे एक्स आई, तो एक्स आई यहाँ पे one point factor, one point rule में क्या है, जीरो, तो यहाँ पे जीरो जीरो पुट कर दिया और इस पूरे फंक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे डब्ल्यू आई से, तो इसके लिए डब्ल्यू आई हमारा वन पॉइंट रूल के लिए डब्ल्यू आई है टू, तो ये मल्टीप्लाई कर दिया तो अल्टीमेटली आंसर क्या है फोर। तो आप देख सकते हैं ये फोर अप्रोक्सीमेटली इस जो एग्जैक्ट सोल्यूशन है इसके इक्वल आया। अब इसकी एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए हम हायर पॉइंट रूल्स पे जाएंगे, तो टू पॉइंट रूल पे जाते हैं, तो वही करना है हमें W I F X I, तो यहाँ पे टू पॉइंट रूल है तो क्या हो जाएगा W one F X one plus W two F X two, तो दोनों को ऐड करना है, ठीक है। तो इस केस में सेकेंड पॉइंट रूल के अंदर आप देख सकते हैं जो हमारा डब्ल्यू वन है वो वन है और एक्स आई जो है वन अपॉन रूट थ्री है, तो यहाँ पे लिख दिया डब्ल्यू वन की जगह वन, ओके, और ये एक्स की जगह लिख दिया वन अपॉन रूट थ्री और एक्स स्क्वायर के जगह लिख दिया वन अपॉन रूट थ्री का होल स्क्वायर। उसी तरीके से डब्ल्यू टू जो है वो यहाँ पे वन दे रखा है और जो एक्स आई की वैल्यू है वो माइनस वन अपॉन थ्री है, तो two plus minus one upon root three और plus minus one upon root three का होल स्क्वायर। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू ये आ जाएगी जो कि लग पूरी एग्जैक्टली हमारे इसके बराबर है। तो ये हमने एक इंटीग्रेशन कर दिया एक फंक्शन का with the help of numerical technique, जो था हमारा Gauss Quadrature Method. अब एक और न्यूमेरिकल देखते हैं हम यहाँ पे, और उसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो प्लीज़ उसको पूरी अच्छी तरीके से देखिएगा कि हमारे पास इंटीग्रेशन का जो दूसरा क्वेश्चन है वो है one upon x d x, limit दे रखी है यहाँ पे वन से थ्री और इसको हमको थ्री पॉइंट फॉर्मूले से करना है, ठीक है, ये दे रखा है। अब देखो यहाँ पे जो लिमिट है वो दे रखी है वन से थ्री और Gauss Quadrature Method के अंदर हमको जो लिमिट हम यूज़ कर सकते हैं वो है माइनस वन से वन। तो ये हमें ध्यान रखना है कि हमारे क्वेश्चन में जो लिमिट होगी वो माइनस वन से वन तक वन ही हो और कोई लिमिट हम यूज़ नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हमें इस क्वेश्चन में लिमिट चेंज करनी होगी। तो लिमिट चेंज करने के लिए हमने क्या किया, हमें चाहिए थी माइनस वन से वन, ठीक है। तो जब हमारी वैल्यू x की वन है तो हमें इस जगह लिमिट मान लेते हैं t is equal to minus one चाहिए, और जब वैल्यू थ्री है तब हमें t is equal to one चाहिए। तो t और x के बीच में एक रिलेशन लिखा हमने, linear relation x is equal to m t plus c. अब यहाँ पुट कर दिए वैल्यू, जब x is equal to one है तो t की वैल्यू क्या चाहिए हमें माइनस वन, तो एक रिलेशन आ गया यहाँ पे। उसी तरीके से जब x की वैल्यू थ्री है तो m की वैल्यू सॉरी t की वैल्यू हमें वन चाहिए, तो ये दूसरा रिलेशन आ गया। दो इक्वेशन है, दो अननोन है, तो इससे हमारे पास m और ये c की वैल्यू आ गई। तो अल्टीमेटली हमारे पास ये इक्वेशन आ गया x और t में। तो x is equal to t plus two और उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d x is equal to d t आ जाएगा, क्योंकि टू कॉन्स्टेंट है उसका जीरो हो जाएगा।
ओके, तो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। थोड़ा सा एक बार मैं जल्दी से बता देता हूँ। यहाँ पे Gauss Quadrature Method में आपको बेसिकली जो लिमिट होती है वो माइनस वन से वन होनी चाहिए, माइनस वन और वन होनी चाहिए। तो उसके लिए आपको जो भी हमारा वेरिएबल होगा उसको कन्वर्ट करना होगा किसी और वेरिएबल में, ठीक है। तो यहाँ पे x को हमने t में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, और पूरे फंक्शंस को भी आपको चेंज करना होगा। ओके, तो अल्टीमेटली यहाँ पे हमने दोनों के बीच में एक लीनियर, लीनियर रिलेशनशिप लिखा और ये दो वैल्यूज़ गिवन थी, इससे हमारे पास दो अननोन थे, इनसे हम दोनों अननोन्स की वैल्यू आ गई और एक ये रिलेशन आ गया। अब यहाँ पे हमको dx की ज़रूरत है तो dx की जगह dt आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा नया इक्वेशन क्या बन जाएगा, इंटीग्रेट एफ एक्स क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास वन अपॉन एक्स, एक्स की जगह हम क्या वैल्यू यूज़ करेंगे टी प्लस टू, और डी एक्स की जगह यूज़ करेंगे डी टी, लिमिट की जगह यूज़ करेंगे माइनस वन से वन। तो ये बेसिकली हमारा नया फंक्शन बन जाएगा और ये फंक्शन और ये फंक्शन सेम है, ठीक है, सेम ही है ये दोनों फंक्शन, सिर्फ हमने वेरिएबल्स का वेरिएबल चेंज करा है। ओके, सो थ्री पॉइंट रूल में भी हमें क्या करना है, वही करना W I F X I. तो यहाँ पे तीन है तो W one F X one plus W two F X two और W three F X three हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो डब्ल्यू वन जो थ्री पॉइंट केस में है वो है फाइव बाई नाइन, फिर एट बाई नाइन, फिर फाइव बाई नाइन, ठीक है। तो यहाँ पे five by nine, eight by nine, five by nine, okay. और जो एक्स है वो है under root point six zero और minus under root point six, okay. तो यहाँ पे हमने क्या करा, टी की जगह हम वैल्यू पुट करेंगे अंडर रूट पॉइंट सिक्स, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो आ गया और यहाँ पे minus under root point six. तो जब इसको सोल्व करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी ये। और इसी फंक्शन को अगर हमने एग्जैक्ट मेथड से सॉल्व किया होता तो मैंने यहाँ पे लिखा है one upon x d x का इंटीग्रेशन होता है एल एन एक्स, और एल एन एक्स में हमने लिमिट डाल दी वन थ्री, तो L N three minus L N one जिसकी वैल्यू ये आ गई। तो ये रिजल्ट जो है अप्रोक्सीमेटली इक्वल आ रहे हैं। अगर इसको फोर पॉइंट से मेथड से सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू और इसके करीब आती जाएगी। ओके, तो वो आप ट्राई कर सकते हैं। और एक और क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है आपके ट्राई करने के लिए, आप प्लीज़ इसे सॉल्व कीजिए। यहाँ पे मैंने एक और क्वेश्चन दे रखा है, ये आप इसको सॉल्व कीजिए और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। ओके, तो आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। और this is the last lecture of this module, ठीक है। तो ये मॉड्यूल का लास्ट लेक्चर था हमारा। अब नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा हमारा वो स्टार्ट हो जाएगा हमारा मॉड्यूल नंबर फाइव। ओके, तो मॉड्यूल नंबर फाइव और सिक्स के लेक्चर्स आगे आने वाले हैं। तो अगर आपको ये लेक्चर सीरीज़ पसंद आ रही हो तो फिर से मैं कहूँगा आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए इस लेक्चर को। Thank you everyone.